नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Him Darpan पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे Himachal GK के कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन के बारे में, जो कि प्रीवियस मंथ में कुछ एग्जाम हुए थे उनमें आए हुए थे। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन हैं रिपीटेड है और एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और जो हमारे चैनल पे नया आया है उन सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। अगर किसी ने वीडियो स्किप करनी है तो आप दोस्तों यहीं से स्किप कर सकते हैं, या तो आप वीडियो को पूरा देखें जो इंटरेस्टेड है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, चकली किस रियासत का प्रसिद्ध सिक्का था? तो यहाँ पे आपको ऑप्शन रहेगी चंबा, कांगड़ा, सिरमौर या कुल्लू। तो दोस्तों ये क्वेश्चन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में दोस्तों मैक्सिमम रिपीट होता रहता है। तो जो चकली है दोस्तों यह चंबा की जो प्रसिद्ध रियासत थी वहाँ का सिक्का था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किस शासक ने कुल्लू में रघु जो रघुनाथ की मूर्ति की स्थापना सोलह सौ तिरपन ईस्वी में की थी? तो जो रघुनाथ जी की मूर्ति थी वो किस शासक के द्वारा की गई थी? तो ऑप्शन रहेगी सूर्यसेन, जगत सिंह, सुल्तान चंद या अवध सिंह। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी। जो जगत सिंह है इन्होंने सोलह सौ तिरपन ईस्वी में जो रघुनाथ रघुनाथ जी की मूर्ति थी वो वहाँ पे स्थापित की थी और इसको अयोध्या से वो दामोदर दास ले आए थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, शिमला कब भारत सरकार की ग्रीष्मकालीन राजधानी बना? तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ पाँच, अठारह सौ पचासी, अठारह सौ चौंसठ। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो रहेगा ऑप्शन नंबर डी। तो जो अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में जो शिमला है दोस्तों यह भारत सरकार की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाई गई थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नूरपुर की किस शासक को बैरम खान द्वारा पंद्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में बंदी बनाकर लाहौर में जाकर मौत के घाट उतार दिया था? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ऑप्शन रहेगी पहाड़ीमल, सेकंड ऑप्शन है बख्तपाल, थर्ड ऑप्शन है कैलाशपाल या जो फोर्थ क्वेश्चन है काकुहुल पाल। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है बख्त, जो बख्तपाल, जो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका राइट आंसर है। जो बख्तपाल है वो वहाँ पे बंदी बनाकर उसे लाहौर में मौत के घाट उतार दिया था। तो किसने उतारा था? वो बैरम खान थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Himalayan hill state regional council के पहले अध्यक्ष कौन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी स्वामी पूर्णचंद, सेकंड ऑप्शन है पंडित पद्मदेव, थर्ड ऑप्शन है शिवानंद रमौल, या जो फोर्थ ऑप्शन है वो है भास्करानंद। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर ए, जो स्वामी पूर्णचंद थे वो जो Himalayan hill state regional council थी उसके अध्यक्ष थे स्वामी पूर्णचंद। तो सिक्स्थ क्वेश्चन की बात करेंगे। सिक्स्थ क्वेश्चन है, कांगड़ा के शासक जयचंद को किस मुगल शासक ने कैद कर लिया था? जो कांगड़ा के शासक थे जयचंद, उसे किस शासक ने जो है वो कैद कर लिया था? तो आप इसका जो राइट आंसर है वो कमेंट भी कर सकते हैं। तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी औरंगजेब, नेक्स्ट ऑप्शन है अकबर, थर्ड ऑप्शन है जहांगीर या शाहजहां। तो फटाफट इसका आप आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी अकबर। तो अकबर ने जयचंद को बंदी बना लिया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सेवन्थ नंबर क्वेश्चन की, किस पुराण के अनुसार जो व्यक्ति हिमाचल के बारे में सोचता है बिना उसे देखे वह काशी में की गई पूजा से बड़ा फल प्राप्त कर सकता है? तो ये किस पुराण में कहा गया है? तो ऑप्शन है शिव पुराण, स्कंद पुराण, वायु पुराण या गरुड़ पुराण। तो इसका जो राइट आंसर है आप बता सकते हैं अगर आपको आता है। तो जो सेवन्थ नंबर क्वेश्चन है इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है स्कंद पुराण। जो स्कंद पुराण है उसमें इस चीज़ के बारे में वर्णन देखने को मिलता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मूरक्राफ्ट नामक यूरोपियन यात्री ने Himachal Pradesh का भ्रमण कब किया था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जो मूरक्राफ्ट है वो Himachal Pradesh में भ्रमण के लिए कब आए थे? तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी 1820 से 1822 के बीच में, 1855 से 1856 के बीच में, उसके बाद अठारह सौ साठ, साठ, साठ से अठारह सौ बासी के बीच में, और उसके बाद है 1825 से 1827 के बीच में। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो है option number B, option number A, जो अठारह सौ बीस से अठारह सौ बाईस की ईस्वी के बीच में जो मूरक्राफ्ट थे वो हिमाचल में भ्रमण के लिए आए थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, Himachal Pradesh में ऐतिहासिक अवशेषों के आधार पर मानव का बसाव किस काल में हुआ था? हिस्ट्री से क्वेश्चन है दोस्तों और मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो ऑप्शन है ताम्र पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल, पूर्व पाषाण काल या लोह युगीन काल। तो जो नाइन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, जो पूर्ण, जो पूर्ण जब पूर्ण पाषाण काल आया था उस टाइम जो Himachal Pradesh में मानव, Himachal Pradesh में जो मनुष्य का रहन सहन और बसाव होने लग गया था।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, टेन नंबर क्वेश्चन की, Himachal Pradesh के बिलासपुर राज्य का वह कौन सा शासक था जिसका शासन काल इतिहास में काला युग के नाम से प्रसिद्ध था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और जो काला युग के किस शासक का जो शासनकाल था तो वो किसे कहा जाता था? तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी मेहरचंद, चतर सिंह, खड़कचंद, सुशर्म। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों, जो टेन नंबर क्वेश्चन है वो ऑप्शन नंबर सी खड़कचंद। जो खड़कचंद है उनका जो शासनकाल था वो काला युग के नाम से भी प्रसिद्ध था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, Himachal Pradesh के राणाओं और ठाकुरों के बारे में कौन से प्रमुख सूचना स्रोत है? तो जो ठाकुर के राणा और ठाकुर और राणा है उनके बारे में जो सूचना का प्रमुख स्रोत है वो क्या रहता है, तो इसके बारे में पूछा गया है। तो इसके जो ऑप्शन रहेगी वो रहेगी राजतरंगिणी, वैजनाथ की प्रशस्तियाँ, चंबा में पाए जाने वाले शिल्पलेख या उपरोक्त सभी। तो जो राणा और ठाकुर है दोस्तों इनके बारे में मैक्सिमम इन सभी के जितने भी ऑप्शन हैं इन सभी में वर्णन देखने को मिलता है। तो ऑप्शन नंबर जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह है इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन की, जो चिन्मय संदीपनी हिमा, हिमाचल आश्रम, जो चिन्मय संदीपनी हिमाचल आश्रम है दोस्तों ये दोस्तों कांगड़ा में है और कांगड़ा में किसके नज़दीक के है? तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। ऑप्शन आपके सामने रहेगी ज्वालामुखी, योल, नगरोटा बंगवा या बैजनाथ। तो जो इसका राइट आंसर है दोस्तों वो है जो चिन्मय संदीपनी जो हिमाचल हिमाचल आश्रम है ये योल के सब नज़दीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, मुगल साम्राज्य के विघटन के बाद किस शासक ने अपने राज्य का विस्तार किया था? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी राजा रूपचंद, राजा विधिचंद, राजा घमंडचंद या महाराणा रणजीत सिंह। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर सी। तो राजा जो घमंडचंद थे इन्होंने जब वो मुगल काल का जो विघटन यहाँ पे होने लगा था तो इसके साथ साथ ही इन्होंने अपना जो राज्य का विस्तार है मौके का फ़ायदा उठा के वो अपने राज्य का विस्तार करने लग गए थे। तो वो कौन थे? वो थे घमंडचंद। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरेटी की लड़ाई किन राज्यों के शासकों के बीच में हुई थी? तो दोस्तों जो नरेटी की लड़ाई है वो किसके बीच में हुई थी? ये हिस्ट्री से क्वेश्चन है दोस्तों और एग्जाम में रिपीट हो, हो सकता है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो इसका ऑप्शन आपके सामने रहेगी जो कांगड़ा चंबा, मंडी सुकेत, बिलासपुर धामी या सिरमौर केवथल। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। जो कांगड़ा और चंबा के बीच में जो राजा थे वो शासक थे उनके बीच में वो नरेटी की लड़ाई हुई थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, किस शासक ने दक्षिण अभियान में औरंगजेब की सहायता की थी? जब वो दक्षिण अभियान चलाया था और औरंगजेब ने, तो वो किस शासक ने उसकी सहायता की थी? तो ऑप्शन रहेगी रामपुर बुशहर के राजा केहरी सिंह ने, या चंबा के जो राजा थे चतर सिंह, या बिलासपुर के राजा देवचंद, और जो सिरमौर के राजा करम प्रकाश। इनमें से किसने जो औरंगजेब की सहायता की थी? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है रामपुर के राजा केहरी सिंह ने औरंगजेब की सहायता की थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Himachal Pradesh में वर्षा का औसत क्या है? तो आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों और एग्जाम में आता रहता है। तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी 900 मिलीमीटर, 1200, 1400 या 1600 मिलीमीटर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 1600 मिलीमीटर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की और बात करेंगे, Himachal Pradesh में कुल क्षेत्र का कितना भाग मंडी जिले में आता है? तो दोस्तों इस तरह से भी क्वेश्चन आते हैं, तो क्योंकि हमने क्षेत्रफल के बारे में पढ़ा था और इसकी ट्रिक के बारे में भी हमने बात करी थी, जो कि वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। क्योंकि अब क्वेश्चन इस तरह से पूछे जा रहे हैं कि आ, ये जिला किस स्थान किस किस स्थान पर एक क्षेत्रफल के आधार पे, या इस जिले का कितना क्षेत्रफल कितना किस भाग पे आता है, तो इस तरह ये Himachal Pradesh की कुल क्षेत्रफल का कितना हिस्सा है किस जिले का, इस तरह से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आप अपनी तैयारी को अच्छे से कर लीजिएगा। तो जो ऑप्शन नंबर सत्रह है, जो मंडी जिला है दोस्तों, इसका जो कुल भाग है दोस्तों, जो Himachal Pradesh का कुल भाग में से कितना आता है, तो दोस्तों वो है ऑप्शन आपके सामने रहेगी तीन पॉइंट चालीस प्रतिशत, दो पॉइंट पच्चीस प्रतिशत, सात पॉइंट नौ प्रतिशत या दस पॉइंट इकतीस प्रतिशत। तो जो इसका राइट आंसर है वो दोस्तों वो है सात पॉइंट नौ प्रतिशत जो भाग है वो Himachal Pradesh के कुल क्षेत्रफल का है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देव टिब्बा कुल्लू की ऊंचाई कितनी है? दोस्तों जो देव टिब्बा है ये Himachal Pradesh की चोटी है। ये Himachal Pradesh की चोटी के बारे में हमने पढ़ा है। और इसके साथ मैं अब एक अपडेट भी देना चाहूँगा कि जो Himachal Pradesh की चोटियाँ हैं उनकी मेजरमेंट अब चेंज हो गई है, तो आप लेटेस्ट में उनको चेक कर लीजिएगा, क्योंकि जो पुराना एडिशन है उनमें अलग दिया और जो लेटेस्ट में इसमें अभी जो हुआ था इसमें मेजरमेंट तो वो अब चेंज हो चुकी है, तो आप उनको भी देख लीजिएगा, क्योंकि एग्ज़ाम में आप गलत मत करना, तो इसलिए मैं ये आपको बताना चाहूँगा। तो इसके साथ ही जो देव टिब्बा है दोस्तों ये कहाँ है? ये कुल्लू में है, और इसकी जो हाइट रहती है वो आपने बतानी है। तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी छप्पन सौ साठ मीटर, छः हज़ार एक मीटर, पैंसठ सौ मीटर या सत्रह सौ सत्तर छब्बीस मीटर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है, इन्होंने पुरानी उठाई है, तो यहाँ पे आप राइट आंसर है छः हज़ार एक मीटर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे।
लूनी नदी Himachal Pradesh की किस पर्वत श्रृंखला से निकलती है? जो लूनी नदी है Himachal Pradesh की किस पर्वत श्रृंखला से निकलती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी चूड़धार, स्कंदरधार, धौलाधार या मणिकर्णधार। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर सी, जो धौलाधार रेंज है वहाँ से वो लूनी नदी निकलती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, कौन सा जिला उच्चतर हिमालय क्षेत्र में नहीं पड़ता है? तो जो उच्च हिमालय के अंतर्गत कौन सा जिला नहीं आता है, जो नीचे नीचे आता है, उसके बारे में आपने बताना है। तो ऑप्शन रहेगी किन्नौर, चंबा, लाहौल स्पीति या सिरमौर। दोस्तों जो चंबा, किन्नौर और लाहौल स्पीति है ये ग्रेटर हिमालय के अंतर्गत आता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है, सिरमौर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सित्तीधार और मेबा किन किंदिनी किंदुनी पर्वत चोटियाँ किस जिले में स्थित है? जो सित्तीधार है और किंदुनी पर्वत चोटी है दोस्तों ये किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी कांगड़ा, चंबा, कुल्लू या सिरमौर। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है कुल्लू। ये दोनों चोटियाँ दोस्तों कुल्लू के अंतर्गत आती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, लिप्पा किसकी महत्वपूर्ण सहायक नदी है? जो लिप्पा है दोस्तों किस किस महत्वपूर्ण सहायक नदी है? तो ऑप्शन आपके सामने रहेगी स्पीति, व्यास, रावी, झेलम। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है स्पीति। तो लिम्पा दोस्तों एक ऐसे ही नाम से भी थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं। तो ये स्पीति जिले जो स्पीति है उसकी ये सहायक नदी है लिपा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्न में से कौन सी मानव निर्मित झील है? तो इनमें बताना है कि जो मानव निर्मित झील है कौन सी है। ऑप्शन आपके सामने रहेगी रिवालसर, रेणुका, नाको। तो अगर आपने हमारी जो प्रीवियस सीरीज चली थी हमारे Himachal GK की, तो उसमें हमने इन जो जितनी भी ये झीलें हैं इनके बारे में हमने पढ़ा था। तो आपने अगर वो देखी है तो आप उसको कर सकते हैं। तो जो रिवालसर झील है दोस्तों ये नेचुरल लेक है, रेणुका भी नेचुरल लेक है और Himachal Pradesh का सबसे बड़ा लेक है नेचुरल, और नाको भी दोस्तों नेचुरल लेक है। इसमें जो मैन मेड है वो गोविंद सागर। और ये किसके वजह से अस्तित्व में आया? ये आया था जो भाखड़ा बांध बना था उसके बाद अस्तित्व में ये आया था। और किस नदी पे है दोस्तों? यह सतलुज नदी के नदी है, उसके बाद वो अस्तित्व में आया था। वहाँ पे जो बांध बना था उसका पानी वो निकल गया था और वहाँ पे फिर ये झील बन गई थी गोविंद सागर, जो कि बिलासपुर जिले में है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, Himachal Pradesh की सीमा जो जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा और उत्तराखंड के साथ लगती है, उसकी कुल लंबाई कितनी है? तो दोस्तों यहाँ पे जो सीमा लगती है वो बतानी है, पर इसमें दोस्तों एक जो एक है तिब्बत है, तिब्बत के बारे में नहीं बताया गया है, तो आपने उसको कट कर देना है कि तिब्बत के साथ कितनी लगती है। तो जो बच जाती है वो सारी।
इन जो स्टेट्स हैं इनके साथ लगती है? तो जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, 970 किलोमीटर जो ये राज्य है इनके साथ सीमा लगती है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है। आपको वीडियो दोस्तों यूजफुल लगी हो तो अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आप हमारे साथ बने रहे, आपको नेक्स्ट वीडियो हमारे चैनल पे जल्दी मिल जाएगी। तो आप इस इस वीडियो को अपने दोस्तों को जरूर शेयर करते रहे और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।